हम लोग न्यू सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जो कि NX CAD है, जो कि मैकेनिकल पार्ट डिजाइन और असेंबल के लिए बहुत फेमस है। अब इसके ऊपर से मैक्सिमम स्टूडेंट्स रिक्वायर होता है उनको हायर सैलरीड जॉब के लिए। अब हम लोग इसको बेसिक से सीखेंगे एकदम स्टेप बाय स्टेप। ओके, अब NX CAD software जो कि इस तरीके का interface आपको दिखाता है, इसमें ज़्यादा कंफ्यूजन ना करते हुए मैं बेसिक स्टार्ट करूंगा। जैसे कि आपका ऑटोकैड अगर हो चुका है तो ये बहुत इजी हो जाएगा, उतने ही बेसिक से हम लोग नहीं जाएंगे, थोड़ा एडवांस से सीखेंगे। ज़्यादा डिस्कस ना करते हुए डायरेक्टली न्यू फाइल पे जाएंगे, क्रिएट अ न्यू फाइल। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके NX software में नया विंडोज ओपन होगा, जो कि हम लोग समझते हैं इसको आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो। तो यहाँ पे हम लोग मॉडल्स में ही काम करेंगे, उसके आगे हम लोग लेआउट, ड्राइंग्स, असेंबली, सिमुलेशन बहुत कुछ करेंगे, लेकिन फिलहाल तो मॉडल में ही आपको रहना है। और यहाँ पे हमें न्यू फाइल नेम डालनी है, जैसे कि मैं डालता हूँ पार्ट फर्स्ट। अब यहाँ पे मैंने पार्ट फर्स्ट नाम से डाल दिया है और यहाँ पे एक फोल्डर भी आपको बनाना है, जैसे कि मुझे रिक्वायर है कहीं पे मेरी फाइल सेव होनी चाहिए, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी फोल्डर बना के रखा है। तो यहाँ पे इस आइकॉन पे मैं या फोल्डर वाले आइकॉन पे मैं सिलेक्ट कर देता हूँ और मैंने फोल्डर बनाया है सी ड्राइव में। जैसे सी ड्राइव पे जाता हूँ और यहाँ पे NX CAD file नाम से मैंने फोल्डर बना के रखा है, तो डबल क्लिक कर देना है और यहाँ पे ओके कर देना है, तो वही फोल्डर यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा और वही फाइल वहां पे सेव हो जाएगी। जैसे मैं ओके पे क्लिक करता हूं तो इंटर कुछ चेंज हो जाएगा कुछ इस तरीके से। ओके, तो अब ये चीज मैं बार-बार नहीं बताऊंगा क्योंकि ये बेसिक से लेक्चर है, तो बार-बार बेसिक नहीं होगा, तो इसलिए कोई भी लेक्चर एकदम स्टेप बाय स्टेप आप देख लीजिए और उसकी प्रैक्टिस कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये तो हो गया बेसिक interface. हम लोग आ चुके हैं NX CAD में, जो कि NX CAD 12 वर्जन है मेरा, जो कि इसमें लेटेस्ट भी वर्जन हो सकते हैं फ्यूचर्स में जब आप ये वीडियो देख रहे हो। फिलहाल तो यही लेटेस्ट है। ओके, चलिए चलते हैं। अब देखिए, सबसे पहले हम लोग जब NX CAD open करते हैं तो पूरा interface नया दिखता है। कई किसी और सॉफ्टवेयर से हम लोग सीख के आए होते हैं, लाइक कैड सीखे होते हैं, सॉलिड वर्क सीखे होते हैं, और ये सॉफ्टवेयर हमें कुछ नया दिखता है। ये हम लोग स्टेप बाय स्टेप ही इसको सीखेंगे एज अ न्यू beginner. अगर आपको कैड आता होगा तो भी इजी तरीके से सीखेंगे, अगर कैड नहीं आता होगा तो भी डजेंट मैटर। ओके, चलिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जूम इन जूम आउट अगर माउस से करते हैं, जो कि स्क्रॉल बटन प्रेस कर रहा हूं, तो मुझे यहाँ पे वाई एक्स जैसे कि यहाँ पे जेड, वाई और एक्स एक्सिस दिख रहा है। अगर मैं बीच वाला बटन होल्ड करके रखता हूं तो मुझे ये स्क्रॉल होता हुआ दिखाई देगा। ओके, तो सबसे पहले हम लोग एक्सट्रूड पे क्लिक करते हुए हम लोग पार्ट डिजाइन सीखेंगे। हमें जाना है यहाँ बेस, जो कि स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा एक्स वाई प्लेनर ऑफ। अब इसके ऊपर क्लिक करते हुए हम लोग टू डी मोड में आ जाते हैं। जैसे टू डी मोड में आ जाते हैं तो पहला टूल आपको प्रोफाइल, रेक्टेंगुलर, लाइन। अब इसमें से कुछ बेसिक टूल ही हम लोग सीखेंगे और उसके ऊपर से ही पार्ट डिजाइन करेंगे ताकि हमारा वर्क इजी रहे और कोई भी पार्ट हम लोग इजी तरीके से बना, बनाए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग फिलहाल तो जस्ट रेक्टेंगुलर पे क्लिक करेंगे और यहाँ बटन होल्ड करते हुए एक कोई भी डायमेंशन हम लोग ना लेते हुए क्लिक करेंगे तो ये मेरा बन गया रेक्टेंगुलर। अब इससे हम लोग डायरेक्टली फिनिश पे जाएंगे और ये बन गया हमारा थ्री डी। और थ्री डी भी हम लोग साइज यहाँ पे डाल सकते हैं, लेकिन हम लोग फिलहाल विदाउट डायमेंशन कर रहे हैं तो यहाँ से हम लोग इसकी साइज कम और ज्यादा कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा बेस और किस तरीके से हम लोग एक बेसिक पार्ट डिजाइन करते हैं। अब देखिए हम लोग अगर बीच वाला बटन होल्ड करके रखें तो ये हो जाता है हमारा स्क्रॉल, जिसको हम लोग ऑर्बिट बोलते हैं। और बीच वाला बटन और राइट क्लिक दोनों एक साथ प्रेस करेंगे तो ये हो जाता है हमारा पैन, जिसको हम लोग मूव भी बोल सकते हैं। ठीक है, ये पैन होता है। और दूसरा, अगर हम लोग स्क्रॉल को घुमाते हैं यानी कि जूम इन जूम आउट करते हैं तो ये हो जाता है हमारा जूम और जूम आउट। जिस, जिस ऑब्जेक्ट के ऊपर आप रहेंगे वही जूम होगा। जैसे कि मैं इस साइड में रहता हूं, घुमाता हूं स्क्रॉल तो वही जूम होगा। पार्ट पे रहूंगा मैं, मेरा माउस अगर पार्ट पे रहेगा तो वही जूम और जूम आउट। चलिए ये हो चुका है हमारा बेस लेक्चर। सिर्फ इतना ही आज के दिन आप करके देखिए। तो इसको कर देता हूं सेव। फाइल मेन्यू में जाके अगर मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ, शॉर्टकट की है कंट्रोल एस। अगर कोई शॉर्टकट की बताऊं तो उसको नोट डाउन कर लीजिए ताकि हम लोग बेसिक लेवल पे ना जाते हुए एंड लेवल पे आपको एक्सपीरियंस या ये कोर्स एक्सपीरियंस दे सके। ठीक है, सेव के लिए क्या शॉर्टकट की है फिर कंट्रोल एस। तो मैं कीबोर्ड पे कंट्रोल एस प्रेस। जैसे आपने अगर फोल्डर सिलेक्ट नहीं किया है तो उसी फोल्डर को आप सिलेक्ट कर दीजिए और सेव कर दीजिए। देखिए आपकी फाइल वहां पे सेव हो जाएगी जहां आप चाहते हो। तो अगर आप चाहते हो कि अगर सेव एज हो जाए तो शॉर्टकट की प्रेस कर देना है कंट्रोल शिफ्ट ए, तो डबल क्लिक कर देना है और यहाँ पे ओके कर देना है, तो वही फोल्डर यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा और वही फाइल वहां पे सेव हो जाएगी।